नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है sumit murari. देखिए, आज आपके लिए एक मैं इंपॉर्टेंट लेक्चर यहाँ पे लेके आया हूँ, जो हमारा रीजनिंग का अठारहवां लेक्चर रहेगा। इसमें हम बात करेंगे आज डायरेक्शन और डिस्टेंस। आपने देखा होगा एग्जाम में डायरेक्शन और डिस्टेंस से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप यूके ट्रिपल एस के एग्जाम देते हो या ukpsc के एग्जाम देते हो। एसआई के एग्जाम में तो पचास नंबर की रीजनिंग है, तो यहाँ पे चार से पाँच क्वेश्चन इस चैप्टर से आने वाले हैं। और आज का वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है क्योंकि आज हम इसके जितने भी टाइप आते हैं, जो डायरेक्शन एंड डिस्टेंस वाला चैप्टर, इसके चार टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और चार के चार को मैं यहाँ पे करवाऊंगा और सबके एग्जाम्पल करवाऊंगा, ठीक है। दो दो तीन तीन सबके एग्जाम्पल। अगर आपने इस वीडियो को देख लिया, इसके बाद आपको डायरेक्शन और डिस्टेंस में कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। और जो टाइप मैं यहाँ बताऊंगा, अगर आप ये वीडियो भी देख लेते हैं और एक आध क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते हैं तो आपको आराम से समझ में आने वाला है, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है। चलिए देखिए, फर्स्ट टाइप है यहाँ पे। देखिए अब क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना पहले। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, ठीक है। क्या कह रहा है, एक व्यक्ति बिंदु जैसे चलना शुरू करता है। पहले आप क्वेश्चन पढ़ना है, अगर आपने यहाँ पे ध्यान दिया तो आपको डायरेक्शन में प्रॉब्लम नहीं होने वाली आगे, ठीक है, यहीं पे सीख जाएंगे। देखिए एक व्यक्ति जैसे यहाँ पे कोई, जैसे ये डायरेक्शन है आपकी, ठीक है, यहाँ पे कोई पर्सन था जेड, इसने चलना शुरू किया, कहाँ की साइड चल रहा है, दक्षिण की ओर सात किलोमीटर, ये दक्षिण की ओर चल रहा है आपका सात किलोमीटर चलता है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, वह दाएं मुड़ता है। अब जब यहाँ नीचे जा रहा है तो दाएं मुड़ेगा तो इधर को मुड़ेगा तो पाँच किलोमीटर चलता है। कितना चलता है, पाँच किलोमीटर चल रहा है। फिर वह दाएं मुड़ता है। अब जब नीचे को जा रहा, इधर को जा रहा था तो इसका दायां कहाँ रहेगा, ऊपर को रहेगा, मुड़ गया है और तीन किलोमीटर चलता है, यहाँ से यहाँ तक तीन किलोमीटर हो जाएगा ये वाला। फिर क्या कह रहा है, फिर वह दाएं मुड़ता है और एक किलोमीटर चलता है। अब जब यहाँ ऊपर को जाता है तो यहाँ दाएं मुड़ेगा तो यहाँ इसका एक किलोमीटर हो जाएगा ये वाला, ठीक है। साथ में फिर वह बाएं मुड़ता है। अब जब यहाँ को जा रहा था तो उसका बायां, फिर बाएं मुड़ेगा मतलब बायां ऊपर को मुड़ेगा और कितना चलेगा, एक्स बिंदु पर पहुंचने के लिए वह चार किलोमीटर चलता है। तो यहाँ पे कोई बिंदु एक्स है तो ये चला चार किलोमीटर। क्यों चला चार किलोमीटर, क्योंकि देखिए ये पूरा सात था, तीन यहाँ पे चल गया था और चार यहाँ पे चलेगा तो फिर से वो यहाँ पे आ चुका है। अब जेड यहाँ पे है और एक्स यहाँ पे है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, बिंदु जेड पर पहुंचने के लिए अब उसे कितना और किस में चलना पड़ेगा। देखिए ये यहाँ पे पहुंच चुका है और जेड आपका यहाँ पर है। अब एक चीज़ ध्यान देना, जब हम नीचे देखिए ये पूरा पाँच था, ठीक है, और ये वाला आपका एक किलोमीटर था, तो यहाँ पे मतलब ये जो बचा हुआ है ये डायरेक्ट, ये वाला डिस्टेंस, ठीक है, ये ये आपका चार हुआ। तो यहाँ पे कितना बचा, चार बचा, और यहाँ से जेड की तरफ जाएगा तो पूरब की तरफ चलेगा, कहाँ चलेगा, पूर्व की तरफ चलेगा, ईस्ट की साइड चार किलोमीटर ईस्ट की तरफ चलेगा। ऑप्शन में देखते हैं हम, चार किलोमीटर पूर्व की ओर, तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है आप लोगों को फर्स्ट क्वेश्चन का ए राइट समझ में आ गया होगा। देखिए बस फिगर को ध्यान से बनाना, अगर फिगर आपने ध्यान से एक एक लाइन को पढ़ लिया तो क्वेश्चन इजीली बन जाएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आपका। सेकंड की तरफ बढ़ते, इंग्लिश वाले हैं तो आप इसका इसके इसमें देख के आपको कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब देखिए सेम टाइप है तो इसका मैं एक नौवां क्वेश्चन समझाऊंगा, फर्स्ट हो गया है। अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन, ठीक है, ये टाइप वन है आपका। पूजा बिंदु ए से पूर्व की ओर चार किलोमीटर चलती है। अब ध्यान, यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना, पूजा क्या चल रही है, पूजा बिंदु ए से पूर्व की तरफ चल रही है और कितना चल रही है, चार किलोमीटर। कोई बिंदु यहाँ पे ए है, ठीक है, यहाँ से चार किलोमीटर चलती है पूर्व की ओर, ड्राइव कर रही है, ठीक है। वह दाएं मुड़ती है। अब यहाँ से क्या करेगी, वो दाएं मुड़ेगी और दो किलोमीटर चलेगी। अब जब यहाँ को जा रही थी तो यहाँ से दाएं मुड़ेगी, मतलब तो आपका दायां नीचे को दो किलोमीटर, ठीक है। फिर वह बाएं मुड़, बाएं मुड़ती है। अब यहाँ से जाने के बाद क्या करेगी, वो बाएं मुड़ेगी। जब नीचे को जा रही थी तो इसका बायां इधर रहेगा, ठीक है, इस साइड को रहेगा, और कितना चल रही है, तीन किलोमीटर ड्राइव कर रही है, ये आपका तीन किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वह पुनः बाएं मुड़ती है। अब जब यहाँ को जा रही है तो यहाँ से बाएं मुड़ेगी, मतलब ऊपर को मुड़ेगी, और कितना चल रही है, दो किलोमीटर चल रही है। कितना चल रही है, दो किलोमीटर चल रही है, ठीक है। बिंदु ए पर पहुंचने के लिए अब उसे कितनी दूर और किस दिशा में चलना पड़ेगा। देखिए बिंदु ए आपका यहाँ पर था और वो पहुंची यहाँ पर है, है सेम। देखिए ये भी दो था, ये भी दो है, ये ये बीच का कितना था आपका, ये आपका तीन था, ये आपका चार था। तो फोर प्लस थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। और किस दिशा में आएगी यहाँ पहुँचने के लिए, वेस्ट दिशा में आएगी। कहाँ आएगी, वेस्ट। तो सात किलोमीटर वेस्ट पश्चिम दिशा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन में सात किलोमीटर, ऑप्शन नंबर डी देखिए पश्चिम की ओर सात किलोमीटर, इसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे चलना पड़ेगा। बहुत आसान सवाल था और ये एग्जाम में आते हैं, वहाँ पे आप लोग क्या करते हैं, दाएं बाएं मुड़ने में क्वेश्चन गलत कर देते हैं, ठीक है। क्लियर है, आप आपको समझ में ये चीज़ें आ गई होंगी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए नौवां हो गया इसका, अब इसका पंद्रहवां देखते हैं हम लोग, ठीक है, क्योंकि हम वही देख रहे हैं जो एग्जाम में आएगा, हमको सीखना है, यहाँ पे टाइप सीख रहे हैं। अब इसके और भी सवाल हैं, वो लोग आप लोग कर लेंगे, सेम ही है, पर जो थोड़ा अलग है वही मैं आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। अब इसका पंद्रहवां सवाल देखिए आप लोग, पंद्रहवें सवाल में क्या कह रहा है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको थोड़ा ध्यान से देखना। श्वेता अपने कार्यालय से चलना चलना शुरू करती है। श्वेता का कार्यालय है कहीं पे, ठीक है, और दक्षिण की ओर 150 मीटर चलती है। कहते हैं दक्षिण ओर कितना चलती है, कोई यहाँ पर थी वो 150 मीटर चलती है, 150, ठीक है। फिर वह दाएं मुड़ जाती है। अब देखिए अब नीचे को जब आ रही है तो वो दाएं मुड़ेगी तो दायां इसका यहाँ रहेगा, और दाएं चलने का कह रहा है कि वो 80 मीटर चलती है। अब ये 80 मीटर चली है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा आप एडजस्ट करना, मेरे पास टाइम यहाँ पे थोड़ा जगह नहीं हो रही है, बट फिर भी आपको क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है, विजिबल हो रहा है इजीली। और फिर वह आगे बढ़िए, ठीक है, फिर वह बाएं मुड़ता है। अब यहाँ जब जा रहा था इसका बायां नीचे को रहेगा, ठीक है, और कितना चल रहा है, साठ मीटर, फिर चलनी चलना शुरू साठ मीटर, ये आपका साठ मीटर हो जाएगा, ठीक है। वह आगे बढ़िए, वह अंत में बाएं मुड़ती है। अब यहाँ से क्या, जब नीचे को तो इसका बायां इधर रहेगा, ठीक है, और बायां कितना चल रहे हैं, एक बैंक तक पहुँचने के लिए 280 मीटर चलना पड़ता है। देखिए 80 तो ये रहेगा और यहाँ से 200 आगे चलना पड़ेगा और, क्योंकि ये देखिए ये यहाँ तक क्या था, 80 था और ये आपका 200 और आगे चला, मतलब कहने का मतलब है यहाँ तक, ठीक है। ये आपका बैंक है और ये उसका क्या था, ऑफिस था, इसको लिख लेना एक बार, ठीक है। ये ऑफिस और ये आपका बैंक हो गया, किसका, श्वेता का। उसके कार्यालय और बैंक के बीच न्यूनतम दूरी, अब आपको ये जो दूरी है ये निकालनी है, ये वाली, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान देना, ये आपका 60 था, ये आपका 150 है, तो यहाँ पर भी 60 होगा। ये टोटल कितना हो जाएगा, 150 प्लस 60 कितना हो जाएगा, 210। कितना हो गया, 210 हो गया। बस कुछ नहीं करना है आपको, आप पाइथागोरस स्टिक यहाँ पे लगानी है। ये कितना था आपका, ये 210 है और ये आपका 200 है, तो हमको इसका निकालना है, ये वाला, ये दूरी नहीं, ये वाली, ये दूरी हमको मालूम है 210 है, ये वाली 200 है, हमको ये वाली निकालनी है। बस पाइथागोरस स्टिक लगाइए, 210 का स्क्वायर प्लस 200 का स्क्वायर, ये रूट में रहेगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 210 का आप करेंगे प्लस 200 करेंगे, ये टोटल आपका बनेगा 290 मीटर के आसपास बन जाएगा, ठीक है। ये आप ऑप्शन नंबर आपका देखते हैं कौन सा होगा, 290 मीटर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे सीजीएल में कुछ क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पे uttarakhand के एसआई में भी ये क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। और ये पाइथागोरस पे आपको पता ही था, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, ठीक है, इक्वल टू ये ए सी स्क्वायर, ठीक है। इसको ए बी सी नाम ले लो, ए बी और सी, ठीक है। क्लियर है आप लोगों को, क्लियर होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बहुत घुमाता है एग्जाम में, ठीक है। देखिए क्या कह रहा है, जैनब प्रारंभ से एक विशेष दिशा की ओर मुड़ खड़ी है, ये कोई विशेष दिशा है, ठीक है, तो यहाँ की जैनब खड़ी है, जैसे मैं इसको बना रहा हूँ, मैं मान सकता हूँ कि वो ईस्ट की तरफ, ठीक है, मैं मान के रहा हूँ कि ईस्ट की तरफ फेस करके खड़ी है। अब क्वेश्चन करेंगे हम, ठीक है। क्या कह रहा है, खड़ी है, फिर वह 90 डिग्री दक्षिणावर्त घूमती है। अगर वो यहाँ देख रही है तो दक्षिणावर्त घूम रही है, मतलब क्लॉकवाइज में घूमेगी, तो वो इसका फेस कहाँ हो गया, यहाँ की तरफ हो गया, नीचे की तरफ, कहाँ, साउथ की तरफ हो गया है। ये आपका ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ठीक है। उसका फेस कहाँ था, ईस्ट था, मैं फेस लिख दे रहा हूँ ऊपर, लास्ट में हमको ये चाहिए होगा, ठीक है। फेस कहाँ है, ईस्ट की तरफ मान के चल रहा हूँ मैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। वो 90 डिग्री घूम गई है, कहाँ पहुँच गई है, साउथ की तरफ पहुँच गई है। फिर क्या कह रहा है, इसके बाद वह 180 वामावर्त घूमती है। अब यहाँ से देखिए, यहाँ पहुँचने के बाद 180 वामावर्त, वामावर्त का मतलब क्या, एंटी क्लॉकवाइज, यहाँ पे है तो फिर यहाँ से फिर से 180 डिग्री घूमेगी, तो कहाँ आ गई आपकी, नॉर्थ की तरफ फेस हो गया उसका, ठीक है। पहले वो यहाँ थी, इधर आई 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। अब वो एंटी क्लॉकवाइज कहाँ, वामावर्त कहाँ पहुँच गई है, यहाँ पहुँच गई है, ठीक है। फिर देखिए, फिर वह वामावर्त दिशा में 135 घूमती है, फिर से यहाँ से 135 आपको वामावर्त बोला गया है, ठीक है। तो देखिए ये 90 तो यहाँ पहुँच जाएगी, वो यहाँ घूम गई है, ठीक है।
आगे पढ़ेंगे। अंततः वह दक्षिणावर्त दिशा में 180 डिग्री घूमती है। अब जब यहाँ पे है तो वामावर्त मतलब क्लॉकवाइज, तो क्लॉकवाइज यहाँ से घूमेगी तो यहाँ पहुँच जाएगी 180, ठीक है, इधर पहुँच गई है। ठीक है, कह रहा है अब उसका मुंह उत्तर पूर्वी की ओर है, सही बात है, उत्तर पूर्वी है। मोड़ लेने से पहले जैनब का मुंह किस तरफ था? कहने का मतलब है जब स्टार्टिंग में हमने कहा था उसका फेस कहाँ था? ईस्ट था। कहाँ था? ईस्ट था। और अभी कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट में पहुंच गई है। पर स्टार्टिंग का पूछा हुआ है हमको, ये नहीं पूछा गया। बहुत से बच्चे नॉर्थ ईस्ट करेंगे, ये नहीं, स्टार्टिंग का बोला गया है कि उसका मुंह कहाँ था जब हमने शुरू किया था। देखिए एक बोला था कि विशेष दिशा में है, तो ये पूछा गया है ये कहाँ ईस्ट में है। तो ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा हमारा, ईस्ट दिशा हो जाएगा। क्लियर है? अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। एक सौ दोवां क्वेश्चन है, क्या कह रहा है एक सौ दोवें क्वेश्चन में? सुलोचना एक पार्क में पूर्व दिशा की ओर अभिमुख होकर खड़ी है। सुलोचना कहाँ है? अभिमुख है, खड़ी है कहाँ पे? पूर्व की ओर, ठीक है। देखिए ध्यान से देना, एक पार्क में पूर्व, ये पार्क है आपका, ठीक है, तो यहाँ की तरफ बैठी है, ईस्ट की तरफ, ठीक है। फिर वह 45 डिग्री दक्षिणावर्त घूमती है। अब यहाँ से 45 डिग्री घूमेगी तो यहाँ पहुँच जाएगी। उसके बाद 135 डिग्री वामावर्त घूमती है। 135 मतलब ये आपका 45, ये आपका 90, मतलब अब वो यहाँ से घूमेगी, इधर पहुँचेगी, यहाँ पहुँच गई वो कहाँ पे? नॉर्थ में पहुँच गई है, ठीक है। अब वह की दिशा की ओर अभिमुख है, तो कहाँ की तरफ है? नॉर्थ की ओर है। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है? कुछ भी नहीं था इसमें, बहुत आसान क्वेश्चन था, ठीक है। चलिए एक सौ तीनवां क्वेश्चन क्या कह रहा है? एक व्यक्ति पश्चिम की ओर मुंह करके खड़ा है। एक व्यक्ति कहाँ है? पश्चिम की तरफ मुंह किया है, मतलब यहाँ की तरफ फेस किया है, एरो बनाना करते समय, ठीक है। और दक्षिणावर्त दिशा में कितना घूमता है? 45 डिग्री। अब दक्षिणावर्त मतलब यहाँ पे क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज तो क्लॉक आएगी आपकी ऐसे रहती है, ठीक है। तो यहाँ से 45 बोला है, 45 वो इधर पहुँच गया है। अब फिर आगे पढ़िए, फिर वह पुनः दक्षिणावर्त दिशा में 180 घूमता है। अब दक्षिणावर्त दिशा में 180 घूमेगा तो 180 ये यहाँ पहुँच जाएगा, यहाँ से घूमते हुए ऐसे, ठीक है, इधर पहुँच चुका है। अब ये, ये east west north and south, ठीक है, इधर पहुँच चुका है। आगे बढ़ेंगे, इसके बाद वामावर्त दिशा में 270 डिग्री घूमता है। अब वामावर्त देखिए मतलब क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। 270 में देखिए क्या होगा, यहाँ पे पहुंचा है तो देखिए ये आपका यहाँ तक 90, ये वाला 90, फिर आपका यहाँ 90 और फिर यहाँ 90, यहाँ पहुँच चुका है वो, इधर पहुंच चुका है, ठीक है। दो सत्तर आप घुमाएंगे तो आपका ये यहाँ पे पहुंच जाएगा, क्योंकि पहले वो यहाँ पे पहुंचा, यहाँ था, ठीक है, इसलिए यहाँ से घुमा है, इधर पहुंच चुका है, ठीक। अब वह किस दिशा की ओर मुँह करके खड़ा है, तो साउथ वेस्ट, देख के लग रहा होगा। इन सवालों में कुछ नहीं होता है, बस डायरेक्शन पता होना चाहिए, वामावर्त घूम रहा है, कैसे घूम रहा है, ठीक है, दक्षिणावर्त या वामावर्त, ठीक है। तो देखिए साउथ वेस्ट, तो ऑप्शन नंबर देखिए south west, option number D आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। दक्षिण पश्चिम साउथ वेस्ट में आपको ये मिल चुका है। जिसको समझ में नहीं आ रहा है वीडियो को पॉज कीजिए, फिर से पढ़िए, देखिए एक एक लाइन को पढ़ते हुए आगे बढ़िए, आपको समझ में आ जाएगा। और ये डायरेक्टली आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलने वाले हैं, इसलिए मैं टाइप से आपको समझा रहा हूँ। ये सेकंड टाइप था, पहला टाइप मैं समझा दिया था, ये सेकंड भी हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ें, अगले क्वेश्चन। अब टाइप थ्री आता है हमारा यहाँ पे, देखिए इससे पहले दो टाइप हो गए हैं, ठीक है। एक फर्स्ट वाला बताया था, एक डायरेक्ट वाला दूसरा टाइप हो गया। अब ये आपका क्या है, टाइप थ्री है। यहाँ पे क्वेश्चन क्या कह रहा है, थ्री। देखिए टाइप थ्री है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जाम में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है, इसकी मैं आपको शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, डायरेक्टली इसको करने के लिए। बाकी आप अपने हिसाब से करना इस क्वेश्चन में, हर किसी का अलग होता है ऑब्जर्वेशन करने का, ठीक है। एक सुबह चित्रांशी और अयान एक दूसरे के आमने सामने बैठे हैं, ऐसा बोला गया है, ठीक है। यदि अयान की छाया चित्रांशी के बाईं ओर पड़ती है तो अयान का मुख किस, किस दिशा में है, ठीक है। One morning Chitranshi and Ayan sit facing each other, ठीक है। If the shadow of the Ayan falls to the left of the Chitranshi then is which direction is Ayan facing. ये कह रहा है कि अयान किस दिशा में देख रहा है। देखिए इसके डायरेक्टली बताऊं मैं, अगर चित्रांशी है, ठीक है, चित्रांशी क्या है, उसकी छाया कहाँ पड़ रही है अयान की, बाईं तरफ पड़ रही है, मतलब लेफ्ट तरफ पड़ रही है, ठीक है, लेफ्ट पड़ रही है, तो कहने का मतलब है कि उसका क्या है, वो वेस्ट में है। कहाँ है, वेस्ट में, क्योंकि मॉर्निंग में आप खुद देखिए ईस्ट से जब छाया आती है तो वेस्ट में गिरती है, कहने का मतलब वही है। चित्रा की क्या है, लेफ्ट बोला गया है छाया चित्रांशी के, तो क्या हो गया, मतलब वेस्ट है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अब चित्रांशी का लेफ्ट क्या है, पश्चिम की तरफ है, पता है आपको। तो इसमें क्या होगा, चित्रांशी का जो मुख होगा, जो चित्रांशी का फेस होगा, वो क्या होगा, उत्तर की तरफ, उत्तर की तरफ होगा। तब तो जब उत्तर की तरफ फेस होगा तभी तो वेस्ट में उसकी छाया पड़ेगी ना, ठीक है, तो होगा। और अयान का मुख क्या होगा, दक्षिण तरफ, मतलब अयान यहाँ पे है, चित्रांशी यहाँ पे है, ये साउथ को देख रहा है यहाँ को, नीचे को, और चित्रांशी क्या देख रही है, ऊपर को देख रही है, नॉर्थ को, ठीक है। तभी इन दोनों की क्या होगी, इन दोनों की यहाँ छाया इधर पड़ने वाली है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, इसका फेस कहाँ को होगा अयान का, दक्षिण की तरफ होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा आपका, दक्षिण, ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। एक सौ नौवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, जब मैं सुबह सुबह अपने घर से ऑफिस जा रहा था तो मेरी परछाई मेरे बाईं ओर बनी, मेरा घर ऑफिस से किस दिशा में है? ठीक है, फिर से क्वेश्चन आ गया सेम। क्या देखिए, मॉर्निंग टाइम पे क्या होगा, जो परछाई होगी वो कहाँ होगी होगी वेस्ट में होगी, सबको पता है आपको। ठीक है, कोई पर्सन यहाँ पे है तो उसकी छाया कहाँ बनेगी, वेस्ट में बनेगी। ठीक है, अब वो फेस कहीं भी कर रहा है वो मैटर नहीं करता है। ठीक है, तो आगे क्या हो रहा है देखिए, तो ये क्या होगा, जैसे मैं हूँ खुद ही, मेरा बायां मतलब लेफ्ट वेस्ट हो गया। ठीक है, मैं अपने आप को रख के चल रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो मेरी परछाई मेरे बाईं ओर बनी, मेरा घर ऑफिस से किस दिशा में है, तो सिंपली है कहाँ की दिशा में होगा, देखिए मेरा मेरा बायां पश्चिम दिशा में है, अर्थात ऑफिस की ओर उत्तर दिशा में जा रहा था मैं, मैं उत्तर क्यों जा रहा हूँ ऊपर को ना, तब तो मेरी छाया इधर पड़ रही है वेस्ट साइड में। ठीक है, अतः मेरा घर कहाँ है, दक्षिण में, साउथ में। क्वेश्चन क्या पूछा है, मेरा घर ऑफिस से किस दिशा में है, तो साउथ में है। कहाँ पे है, साउथ में है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसमें, सिंपल होते हैं बस। एक सौ दसवां क्वेश्चन है, शाम पाँच बजे स्कूल से घर जाते समय, स्कूल से जब घर को आ रहे थे उस समय कह रहे कि केतकी की परछाई उसके बाईं ओर पड़ेगी। अब शाम का समय कह रहा है, अब शाम का समय क्या होता है, सूरज कहाँ होगा, वेस्ट में होगा, और परछाई कहाँ पड़ेगी, इस साइड को पड़ेगी। ठीक है, इसकी तरफ पड़ेगी। तो उसके घर से स्कूल की दिशा में है। ठीक है, अगर केतकी उत्तर से दक्षिण की तरफ जा रही थी, ठीक है, अगर उत्तर से क्या हो रही है, दक्षिण की तरफ जा रही होगी, तो क्या होगा, तो उसके घर से स्कूल के उत्तर दिशा में होगा ऑब्वियसली। कहाँ पे होगा, उत्तर दिशा में होगा। तो यही ऑप्शन में है, उत्तर ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब आपके लिए यहाँ पे एक दो क्वेश्चन ऐसे रहेंगे जो थोड़ा टाइप वाले रहेंगे। ठीक है, फोर टाइप का देखते हैं। एक सौ सोलहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, शहर ए शहर बी के उत्तर में स्थित है। ठीक है, शहर, ये क्वेश्चन पूछता है एग्जाम में, ध्यान देना थोड़ा सा इसमें। क्या कह रहा है, शहर ए शहर बी के उत्तर में है। अब शहर ए आपका जब यहाँ पे होगा, ठीक है, शहर बी के उत्तर में है। अब शहर बी यहाँ पे होगा, इसके उत्तर में ए है। ठीक है, आगे पढ़ेंगे, शहर डी शहर बी के पूर्व में है। अब शहर बी जो है डी के, बी के पूर्व में क्या है, शहर डी जो है शहर बी के पूर्व में है। अब बी यहाँ पे है तो इसका पूर्व डी रहेगा। शहर सी शहर डी के पश्चिम में स्थित है। ठीक है, तो क्या कहा उसने, शहर जो सी है शहर डी के पश्चिम में। अब यहाँ ईस्ट ए है, इसका पश्चिम क्या हो जाएगा, मतलब यहाँ पे आपका क्या है, सी है, पश्चिम में है बोल रहे हैं। ठीक है, शहर ई शहर सी के दक्षिण में है। शहर सी का दक्षिण कहाँ हो जाएगा, नीचे हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या है आपका ई है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, और ए के दक्षिण पश्चिम में स्थित है, ए के दक्षिण पश्चिम में, ठीक है। मतलब देखिए ए यहाँ है तो ए का दक्षिण पश्चिम ऑब्वियसली आप देख सकते हैं यहाँ पड़ रहा है, क्लियर है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है यहाँ तक, ठीक है। अब देखिए शहर सी के संबंध में शहर बी की स्थिति क्या है। शहर सी के पक्ष में कह रहा है कि बी की स्थिति क्या है, तो सिंपली है तो बी की स्थिति क्या है, ईस्ट में है, बस ये आपका ऑप्शन हो जाएगा। बी आपका कहाँ है, ईस्ट में है, क्वेश्चन यही पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। बस इतना ही है क्वेश्चन में, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बस थोड़ा आपको पता होना चाहिए ईस्ट वेस्ट कहाँ कह रहा है, बाकी क्वेश्चन में कुछ भी नहीं पूछता है वो। एक बार डायग्राम बन गया क्वेश्चन आपका, कुछ भी पूछ ले इसके बाद। तो बी के सापेक्ष में डी कहाँ है बोलता, फिर भी आप क्या कहते, ईस्ट कहते, ठीक है। बोलता कि बी के सापेक्ष में ए कहाँ है, तो नॉर्थ में है, बी के नॉर्थ में ही है, ये इजीली यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है इस क्वेश्चन में, बस आपको थोड़ा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, चीज़ों को समझना पड़ेगा कि कौन से डायरेक्शन में यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, हर टाइप समझा रहा हूँ, अब आपको समझ में आ गया कैसे टाइप पहुँच रहे हैं, अब इनकी प्रैक्टिस करो आप लोग। चलिए एक सौ अठारहवां है, जेड का घर पी के पी के घर से पैंतालीस मीटर दक्षिण में है, ठीक है। अब ध्यान देना यहाँ पे जेड क्या कह रहा है, जेड का घर पी के घर से 45 मीटर उस पर कह रहा है, ठीक है। चलिए तो 45 डिग्री, तो जेड को मैं यहाँ पे बनाता हूँ, ठीक है। जेड से क्या कह रहा है, पी के घर दक्षिण पैंतालीस मीटर दक्षिण की में है, मतलब जेड ये है, तो आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे पी हो जाएगा, और ये कितना है 45 है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, आगे क्वेश्चन पढ़ेंगे। जेड का घर एच के घर से 50 मीटर दक्षिण में है, ठीक है। जे का घर भी क्या कह रहा है जी, देखिए यहाँ पे जे हो जाएगा, यहाँ पे एच हो जाएगा, और ये भी क्या है आपका <clears throat> पचास मीटर है, कितना है पचास मीटर है, ठीक है। इसको थोड़ा ऊपर साइड को मारो, इसको थोड़ा नीचे, मतलब अभी वो एडजस्ट कर लेंगे हम लोग, इस टाइप से कर लेंगे, ठीक है। तो ये पी, ये आपका जेड, ये था आपका फोर्टी फाइव, ये आपका फिफ्टी है। आगे बढ़ेंगे, क्यू का घर जेड के घर से तीस मीटर पश्चिम में है। अब क्यू का घर जो है, ये जेड था तो क्यू यहाँ पे हो जाएगा क्योंकि वेस्ट बोला गया है, ये आपका तीस हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, एम का घर पी के घर से पचास मीटर उत्तर में है, ठीक है। अब यहाँ पे पी था तो यहाँ पे एम होगा, तो ये उत्तर में बोला गया तो ये आपका पचास हो जाएगा, ठीक है, ये आपका एम है। आगे बढ़े, एच का घर एम के घर से तीस मीटर पश्चिम में है। अब ये आपका तीस मीटर पश्चिम में का है तो ये आपका तीस मीटर हो चुका है। क्यू के घर से संदर्भ में जे का घर किस दिशा में है? क्यू पे सापेक्ष में बोला गया कि घर के संदर्भ में जे का घर किस दिशा में है। जे का घर जो है आपका कौन सी दिशा में है, आप खुद देखिए, नॉर्थ में है, इसके नॉर्थ में है ना, ऊपर नॉर्थ, और कितना डिग्री? 45, क्योंकि ये 45 होगा तो ऑब्वियसली क्योंकि ये 50 था, ये 50 था, ये 30 था, ये 30 था, तो ये 45 होगा तो ऑब्वियसली भी कितना होगा? 45 होगा। तो नॉर्थ 45 हो जाएगा। तो नॉर्थ 45 ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा यहाँ पे। बहुत सिंपल सवाल था, बस आपको चीज़ें पता होनी चाहिए कैसे बनाना करके, ठीक है। चलिए एक सौ उन्नीसवां क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक सौ उन्नीसवां बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। थोड़ा ध्यान से पढ़ना, यहाँ पे दिमाग लगेगा थोड़ा सा। पहले हम क्या बनाएंगे, फिर से ऐसा बना लो। यदि पूरब को देखिए, ये ईस्ट होता है आपका, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है। आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना। यदि पूर्व को पश्चिम, पूर्व को पश्चिम मतलब ईस्ट को कह रहा है वेस्ट मान रहा है, ठीक है। पश्चिम को पूर्व, पश्चिम को पूर्व मतलब वेस्ट को ईस्ट कह रहा है। उत्तर को दक्षिण, उत्तर को कह रहा है ये साउथ, नॉर्थ को साउथ कह रहा है, और दक्षिण को उत्तर, साउथ को नॉर्थ कह रहा है। क्लियर है? ये नए हैं, ये नए जो बोला गया है वो नया है आपका, ठीक है। ये नॉर्थ, ये आपका ईस्ट, ठीक है। तो भारत में सूर्योदय किस दिशा में होता है? ऑब्वियसली कहाँ पे होगा? वेस्ट में होगा, क्योंकि ईस्ट से होता है, इसको वेस्ट बोला है तो वेस्ट से होगा, इसमें तो कुछ करना ही नहीं था, ठीक है। तो वेस्ट में सीधे आंसर लगा दो, ऑप्शन नंबर बी। कितना आसान था देखिए, बस बहुत से बच्चे इसमें भी गड़बड़ कर जाते हैं, ठीक है। चलिए, जब तक आप ऐसे फिगर, ये जो मैं फिगर बना रहा हूँ ना, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ये फिगर इसलिए बना रहा हूँ मैं क्योंकि इससे चीज़ें आसान हो जाती हैं, आप कभी क्या चीज़ें गलत नहीं कर पाते हैं, ठीक है। चलिए एक सौ अड़तीसवां है, ठीक है, टाइप फोर में आ चुके हैं। आप पूर्वी की ओर मुँह कर रहे खड़े हैं, ठीक है, पूर्वी की ओर मुँह क्या कर रहे हैं, खड़े हैं। आप दक्षिण दिशा में सौ डिग्री घूमते हैं, ठीक है, दक्षिण दिशा में क्या करें, सौ डिग्री घूम रहे हैं। अब कुछ नहीं करना है, पहले फिगर बनाइए। आप पूर्वी के मुँह करे खड़े हैं, यहाँ की तरफ आपने फेस किया है पूर्व की तरफ, और आप दक्षिणा, दक्षिणा मतलब मतलब जो आपका क्लॉकवाइज होता है, ठीक है, क्लॉकवाइज दिशा में क्या कर रहे हैं, सौ डिग्री घूम रहे हैं। यहाँ थे तो अब यहाँ पहुँच चुके हैं, क्योंकि ये आपका नाइन्टी होता है, दस इसको बढ़ा दो, इधर पहुँच चुके हैं, ठीक है। फिर बावां दिशा में एक सौ पैंतालीस घूमते हैं। अब यहाँ से आपको एक सौ पैंतालीस ऊपर जाना है, ठीक है। सौ ये गए, सौ आप यहाँ पहुँच गए, फोर्टी फाइव यहाँ पे हो जाएगा आपका, तो वन फोर्टी फाइव हो गया, आप यहाँ पहुँच चुके हैं, ठीक। अब आप किस दिशा की ओर देख रहे हैं, ऑब्वियसली आप कहाँ देख रहे हैं, north east, north east, option number north east C आपका क्या रहेगा, राइट यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। आसान था, कुछ भी नहीं था, बहुत सिंपल था, ठीक है। बस आपको पता होना चाहिए नाइन्टी कहाँ तक जाता है, एक सौ दस कहाँ तक जा रहा है, एंटी क्लॉकवाइज क्या है, दक्षिणावर्त क्या है, वामावर्त क्या है, बस ये आता है तो आपके लिए कुछ भी नहीं इन सवालों में, ठीक है।
चलिए एक सौ उनचालीसवां क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ये भी करके देखते हैं। एक छात्र अपने घर से निकलता है और दक्षिण पश्चिम दिशा में चार किलोमीटर चलता है। अब इसका घर होगा कोई, ठीक है, अपने घर से क्या कर रहा है वो, चलो मैं कहीं पे इसका घर मान लेता हूँ, एक जगह इसका घर मान लेता हूँ, चलो मैं यहाँ पे इसका घर मान लेता हूँ, ठीक है। और वह दक्षिण पश्चिम दिशा में, अब इसका यहाँ पे अगर है तो इसका दक्षिण पश्चिम कहाँ रहेगा, इधर की साइड रहेगा, यहाँ की तरफ रहेगा दक्षिण पश्चिम, ठीक है। तो जितना चला चार किलोमीटर चल रहा है यहाँ पे। फिर क्या कह रहा है, वह दाईं ओर मुड़ता है। अब इसका दायां जब मुड़ेगा तो इसका दायां ऊपर को रहेगा, ठीक है। जब आया तो क्या हुआ, दाईं ओर मुड़ता है। जब चलता, अब यहाँ दायां मुड़ेगा मतलब ऊपर को, इसका दायां ऊपर को रहेगा यहाँ को, क्योंकि वो नीचे को आ रहा था तो दायां यहाँ को रहेगा, उसको यहाँ को रहेगा दायां। और तीन किलोमीटर चलता है, कितना चलता है, तीन किलोमीटर, ठीक है। स्कूल पहुंच जा रहा है। अब यहाँ पे उसका घर था और यहाँ पे इसको क्या है, स्कूल है, ठीक है। उसके घर से उसका स्कूल किस दिशा में है, इसको ये निकालना है, ये दिशा निकालनी है, ठीक है। तो उसका घर किस दिशा में है, क्या पूछा गया है, उसके घर से उसका स्कूल, स्कूल अगर उसका ईस्ट में है, घर स्कूल इस, क्या उसके घर से उसका स्कूल, हाँ घर से वेस्ट दिशा में, पश्चिम दिशा में, वेस्ट दिशा में, कौन सा हो जाएगा, वेस्ट, ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्लियर है, बस यही करना था, ठीक है। तो ये थे हमारे सभी टाइप के सवाल। आई होप, देखिए ये चार टाइप मैंने बताए हैं, ये सभी इंपॉर्टेंट और एग्जाम में इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं और इसी टाइप के बनते हैं। अब आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, ये चैप्टर आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। चार टाइप चारों समझा दिए किस टाइप से क्वेश्चन पूछता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना। साथ में आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट वगैरह आपको मिल जाती है। आपको कैसे कौन की तैयारी करनी है, कैसे एस आई की तैयारी करनी है, वो वीडियो भी मिल जाएंगी। और पूरा कंटेंट जो इंपॉर्टेंट परीक्षावाणी के चार सौ चालीस या क्वेश्चन मैंने करवाए हुए हैं, पचास वीडियो में कंप्लीट है, वो देखिए आप लोग। साथ में uttarakhand की जो लोकोक्ति हैं वो भी करवाई हुई है, शब्दकोश करवाए हुए हैं, करंट अफेयर करवाया हुआ है, एक बार विजिट कीजिएगा। एस आई की टेस्ट सीरीज वहाँ पर चल रही है, जल्दी कनिष्ठ सहायक की टेस्ट सीरीज चलने वाली है, ठीक है। तो ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहने वाला है सभी। चलो आज के इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद, वंदे मातरम।